यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है 206 दिन उनके विशय में क्या जो विश्वास नहीं करते हैं फरवरी 1994 में मैं इश्यू से मिला जिससे मेरा पूरा जीवन बदल गया मैंने समझा कि वह मेरे लिए मरे मैंने उनके प्रेम का अनुभव किया मैं जानता था कि परमेश्वर वास्तविक है मैं इश्यू के साथ एक संबंद की असाधारन आशिश को जान पाया लेकिन लगबग तुरंथ ही इसके बाद मैंने उसका अनुभव किया जो पॉलूस इस लेखांश में बताते हैं एक बड़ा शोक मेरे अंदर अंगिनत दर्द रोमयो नौका दो मैंने चाहा कि हर कोई उसे अनुभव करे और जाने जो मैंने हाल ही में अनुभव किया है मैंने इच्छा की कि मेरा परिवार और मेरे मित्र मसी को जाने जो अब तक मसी नहीं बने थे प्रेरीत पॉलूस अपने लोगों के विशय में जागरुक रूप से इतनी चिंता करते थे कि वह परमेश्वर और उन लोगों से जिनसे वह प्रेम करते थे अलग होने के लिए तैयार थे यदि उनका उधार हो जाता वह लिखते हैं क्योंकि मैं यहां तक चाहता था कि अपने भाईयों के लिए जो शरीर के भाव से मेरे कुटुम्भी हैं स्वयम ही मसी से शापित हो जाता फिर भी पॉलूस भरोसा करते थे कि सब कुछ परमेश्वर के नियंत्रन में था कैसे हम अपने प्रिये जनों के लिए इस वेदना और जुनून को संतुलित रखें परमेश्वर की सर्वभावमिकता में भरोसे के साथ भजन सहिता नवासी का नौसे तेरा परमेश्वर का धनिवा दीजिये उनके राजी और साशन के लिए हम सभी प्रशनों के उत्तर नहीं पाते हैं लेकिन हम जानते हैं कि परमेश्वर अपने ब्रमान को नियंत्रित रखते हैं यह परमेश्वर का विश्व है वह आपसे प्रेम करते हैं और आप ना केवल अपने भविश्व के लिए उन पर भरोसा कर सकते हैं लेकिन इस बात के विशय में भी कि बाकी लोगों का क्या होगा। आकाश तेरा है, प्रत्वी भी तेरी है, जगत और जो कुछ उसमें है उसे तू ही ने स्थिर किया है। ना केवल उन्होंने विश्व का निर्मान किया, लेकिन वह इतिहांस में भी कारे करते हैं। समुद्र के गर्व को तू ही तोड़ता है, तेरी भुजा बल्वंत है, तेरा हाथ शक्तिमान और तेरा दाहिना हाथ प्रबल है। हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्व से प्रेम रखते हैं, उनके लिए सब बाते मिलकर भलाई ही कोदपन करती है। अर्थात उन ही के लिए जो उनकी इच्छा के अनुसार बुलाए गए हैं। आप सर्वभौमिक परमेश्वर हैं, आप विश्व के निर्माता हैं और इतिहास के रचाइता हैं, आपका धनिवाद क्यूंकि मैं भरोसा कर सकता हूं कि आप मेरे जीवन की परिस्तितियों को पूरी तरह से नियंत्रित कर रहे हैं। नयानियम, रोमियो 9 का 1 से 21, उनकी दया और करुणा। यह सही नहीं है, यह ना किवल बच्चों की पुकार है, लेकिन बहुत से वयस्क लोगों की भी जो मसीही विश्वास को समझते हैं। अध्याए 8 के अंत में पत्रियों के उचितम स्तर पर पहुँचकर पॉलूस अध्याए 9 और 11 में इसराइल के वंश के बारे में बताते हैं। पॉलूस ने यह नहीं सोचा कि एक मसीही बनना यहुदिपन से परिवर्तित हो जाना है। इसके बजाए उन्होंने सोचा कि यह सचे इसराइली और अबरहाम की सची संतान बनने का एक भाग है। पॉलूस के लिए यह बिलकुल व्यक्तिगत था। वे उनके परिवार थे। वह उनके साथ पले बड़े थे। उन्होंने कहा कि उन्होंने बड़े शोक को देखा और उनका मन सदा दुखता रहता है। कुछ लोग सलाह देते हैं कि किसी के एक मसी बन जाने के बाद जीवन में कोई शोक नहीं होगा। लेकिन पॉलूस के लिए महान आनंद के साथ महान शोक और दर्द भी आया। यह एक विचित्र विडम बना है। आप भी शायद अपने परिवार के सदस्यों या मित्रों के विशय में शोक महसूस करते हैं जो शायद से राज के बाहर है या जब लोग इशु को नकार देते हैं। पॉलूस ने उनके उद्धार के लिए इतनी चिंता की कि वह ना केवल उनके लिए मरने के लिए तयार थे बलकि मसी से शापित हो जाएं। पॉलूस के लिए अईसी प्रार्थना की जब उन्होंने लोगों के लिए प्रार्थना की जिन्होंने परमेश्वर के विरुदु पाप किया था। तब भी अब तो उनका पाप क्षमा कर नहीं तो अपनी लिखी हुई पुस्तक में से मेरे नाम को काट दे निर्गमन 32 का 32 परमेश्वर ने ना तो मुसा या पौलूस का प्रस्ताव और बलिदान स्वीकार किया क्यूंकि दोनों में से किसी का भी जीवन उनके लोगों के पापों के लिए प्रायश्चित न ठहर था। फिर भी पॉलूस के लिए यह बहुत दुख की बात थी, कि वह समझते हैं कि उनके बहुत से लोगों ने छुटकारे और शमा के इस असाधारन उपहार को नकार दिया है, परमेश्वर ने उन्हें और हमें सब कुछ दिया है, और फिर वे इसे नकारना चुन सकते हैं. पॉलूस को यह बात ज्यादा दुखी करती हैं कि वे परमेश्वर के चुने हुए लोग हैं. परमेश्वर ने अपनी सर्वभामिकता में इसरायल के लोगों को चुना हैं. वे इसरायली हैं और लेपालकपन का अधिकारी और महिमा और वाचाएं और व्यवस्था और उपास प्रतिग्याएं उन्ही की हैं. पुर्खे भी उन्ही के हैं और मसी भी शरीर के भाव से उन्ही में से हुआ. सब के उपर परमप्रधान परमेश्वर युगान युग धन्य हो. आमेन. उस सामाजिक स्तर के कारण वह जलते हुए प्रश्ण का सामना करते हैं जिससे अवश्ची ही उनकी सेवकाई की दोरान उन्हें परिशान किया होगा. क्या परमेश्वर का वाइदा असफल हो गया? उनका उत्तर है? नहीं. यह नहीं हुआ. तो स्पष्टिकरण क्या है? उनका पहला उत्तर है क्या आपने कभी ध्यान नहीं दिया कि परमेश्वर ने कभी भी अबराहाम की सभी संतानों से वाइदा नहीं किया? फिर वह दो उधारन देते हैं. एक इसाहाक जिसकी तुलना उनके भाई से की गई, दूसरा याकूब जो इसाव के विरुद्ध था दोनों ही मामले में प्रतिग्या एक से की गई थी, दूसरे से नहीं. क्या यह सही है? क्या इससे शिकायत कर सकते हैं कि परमेश्वर अन्याई है? उनका उत्तर यहा है कि यदि कोई कहता है कि परमेश्वर अन्याई है, तो वे परमेश्वर को नहीं जानते हैं. चुनाव की शिक्षा परमेश्वर की दया पर आधारित है मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं उस पर दया करूंगा और जिस किसी पर क्रपा करना चाहूं उसी पर क्रपा करूंगा अंत्तह यह ना तो चाहने वाले की ना दोडने वाले की परंतु दया करने वाले परमेश्वर की बात है शब्द दया और करुणा साथ बार दिखाई देते हैं आप अपने भविश्य के विशय में और अपने प्रियजनों के विशय में परमेश्वर पर भरोसा कर सकते हैं, वह पूर्ण नियंत्रण में हैं, यह उनका सर्वभौमिक उत्तरदाईत्व है बाईबल आगे प्रशनों के उत्तर देती है यह परमेश्वर की महान करुणा और उनके न्याय के बारे में बताती है यह चुनाओ और स्वेच्छा दोनों को सिखाती है स्वेच्छा का अर्थ है, हम अपने चुनाओं के लिए जिम्यदार है अक्सर बाइबल में सच्चाई एक तरफ या दूसरी तरफ नहीं है, ना ही बीच में है, लेकिन एक ही समय में दोनों और है यह एक रहस्य नहीं है जो बाइबल हमारे लिए सुझ जाती है ऐसी कुछ चीजें हैं जिनके विशय में हमें भजन सहीता के लेखक के साथ निश्कर्ष निकालना होगा ऐसा ग्यान मेरे लिए बहुत ही अद्भुध है, भजन सहीता 149 कच्चे हमें एक ही समय में चुनाव और स्वेच्चा की सच्चाई को लेना होगा परमेश्वर, आपका धनिवाद क्योंकि आप प्रेमी और दयालू है, क्रोध करने में धीमे और प्रेम में धनी है आपका धनिवाद क्योंकि आप हमारे लिए क्रूस पर मारे गए, ताकि जो कोई आप पर विश्वास करते हैं, वह मुक्त हो जाएं मेरे सहायता कीजिए कि आप पर भरोसा करूं तब जब मेरी समझ काम नहीं करती है पुराना नियम, होशे, ग्यारा का बारा से चौदा के नौ तक पाप से मुड़कर परमेशुर के पास आईए आपके लिए परमेशुर का प्रेम बिना शर्त का है वह इसलिए हमसे प्रेम नहीं करते हैं क्योंकि हम इसके योग्य थे या हमने इसे कमाया वह मुक्त रूप से आपसे प्रेम करते हैं वह हमारी बेमानी को चंगा करना चाहते हैं परमेशुर के बिना शर्त के प्रेम में सामर्थ है हमारे पापों को क्षमा करने की फिर कृपा और नियाय के काम करता रहे और अपने परमेश्वर की बाट निरंतर जोता रहे यह होशे के संदेश को व्यक्त करता है। परमेश्वर उनके लोगों को प्रायश्चित करने के लिए कहते हैं और वायदा करते हैं मैं उनकी भटक जाने की आदत को दूर करूँगा, मैं सेंत मेत उनसे प्रेम करूँगा, मैं एक नई शुरुवात करूँगा, मुझसे ही तुफल पाया करेगा। इसराइल के पाप 21 शताबदी के पापों से बहुत अलग नहीं थे, उधारन के लिए शहर में वहाँ पर छल था, वह व्यापारी हैं और उनके हाथ में छल का तराजू है, अंधेर करना ही उनको भाता है, लोग अपने धन में सुरक्षा के खोजी थे, एक प्रेम कहता है, मैं धनी हो गया, मैंने संपत्ति प्राप्त की है, मेरे किस काम में ऐसी बुराई नहीं पाई गई, जिससे पाप लगे, जब परमेश्वर आशिश देते हैं, तब हम संतुष्ट बन जाते हैं, जब हम संतुष्ट हो जाते हैं, तब हम गमंडी बन जाते हैं, तब हम इस कारण वे मुझको भूल गए। इस कारण वे मुझको भूल गए। प्रेम किया जाना अद्बुत बात है। जब हम परमेशर से इस प्रेम का अनुबव करते हैं तब यह हमारे हृदय को बदलता है। इसके द्वारा परमेशर ने बटक जाने की आदत को काफी दूर किया है। लेकिन अब भी थोड़ा बाकी है। मैं उनकी बटक जाने की आदत को दूर करूंगा। मैं सेंत मेत उनसे प्रेम करूंगा। क्यूंकि मेरा क्रोध उन पर से उतर गया है।